अस्सलामुअलैकुम टू ऑल ऑफ यू। यहाँ इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको ये बताऊंगी कि किस तरह से आपने PharmacyMentor ने जो वेबिनार्स अरेंज किए हैं उनका फीडबैक फॉर्म फिल करना है और किस तरह से आपने certificates के लिए अप्लाई करना है। तो इसी तरह का आपको एक मैसेज व्हाट्सएप ग्रुप में फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि इस मैसेज में फीडबैक की लिंक भी दी गई है और certificates की लिंक भी दी गई है। जिन लोगों ने अब तक फीडबैक फॉर्म फिल कर दिए हैं तो वो certificates के लिए अप्लाई करेंगे उन्हीं कोर्स में जिनका इन्होंने फीडबैक फिल किया है, और जिन लोगों ने फीडबैक फिल नहीं किया है वो पहले फीडबैक फिल करेंगे एंड देन ही उन्हें certificates पे जाके certificates के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। देन आप जो हैं सबसे पहले फीडबैक के लिंक पे क्लिक करेंगे। इन केस आपने अगर फीडबैक फिल नहीं किया है उस कोर्स का जिसके लिए आपको सर्टिफिकेट चाहिए, देन आपके पास कुछ इस तरह का पेज खुल जाएगा। अब तक हमने तीन वेबिनार अरेंज किए हैं, breast cancer awareness, a pharmacist to a research scientist and career counselling. तो आपने जिसके लिए सर्टिफिकेट अप्लाई करना है उसका फीडबैक फिल करना मैंडेटरी है। आप, मैं यहाँ पर आपको एक ही एग्जांपल दे के बताती हूँ कि सबसे पहले आपने ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस का अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो आप इसका पहले फीडबैक फॉर्म फिल करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके लिए आपको सबसे पहले उस कोर्स में इनरोल होना है जिसका आपने फीडबैक फॉर्म करना है। तो आप पहले इस कोर्स में इनरोल होंगे। देन इनरोल होने के लिए आपका ज़रूरी है कि आप अपने अकाउंट को लॉगिन करें। तो यहाँ मेन्यू में जाएंगे आप और अपने अकाउंट को लॉगिन करेंगे। इन केस अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है इस वेबसाइट पर तो आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। यहाँ आपको तीन तरह की रजिस्ट्रेशन दिख रही हैं, student registration, instructor registration and ambassador registration. तो आप यहाँ स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे जाके अपने आप को रजिस्टर करेंगे एंड आफ्टर रजिस्ट्रेशन आपको एक आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। देन उस आईडी एंड पासवर्ड से आप लॉगिन पे जाके अपना अकाउंट लॉगिन कर लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैं इसमें इनरोल नाउ पे जाऊँगी, अपना अकाउंट डालूँगी, पासवर्ड डालूँगी और इनरोल हो जाऊँगी। जैसे मैंने यहाँ अपनी आईडी डाली, मैं अपना पासवर्ड डालूँगी और लॉगिन कर लूँगी। देन मैं लॉगिन कर लूँगी। देन मैं इनरोल नाउ पे क्लिक करूँगी। अब मैं लॉगिन हूँ तो ईज़िली मैं इस कोर्स में इनरोल हो जाऊँगी। देन आप यहाँ देख सकते हैं कि कोर्स अभी ज़ीरो परसेंट कंप्लीट है और यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि मैं इस कोर्स में इनरोल हो गई हूँ नवंबर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। अगर आप लोग इनरोल हैं तो आपने ये स्टेप को स्किप कर देना है। आपने डायरेक्टली कंप्लीट कोर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है, रेट करना है और अपना रिव्यू सबमिट कराना है।
Then submit. Thank you for rating this course. तो आप यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपका फीडबैक फॉर्म फिल हो चुका है। इस तरह से आपने अपना फीडबैक फॉर्म फिल करना है। सेकंड अबाउट ये certificates, तो सर्टिफिकेट के लिए आपने सर्टिफिकेट के लिंक को क्लिक करना है। यहाँ आप ये देखेंगे कि सर्टिफिकेट के लिए भी आपको सारे वेबिनार्स शो हो रहे हैं जो अब तक अरेंज हो चुके हैं। Career counselling, a pharmacist to a research scientist and lastly breast cancer. तो अभी मैंने आपको जो फीडबैक फॉर्म फिल करना बताया था वो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के बारे में था, तो मैं इसी के ही सर्टिफिकेट किस तरह से हासिल कर सकते हैं वो आपको बताऊँगी। आपने ऐड टू कार्ट पर क्लिक करना है। देन आप देख ले सकते हैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, product, price, quantity, then cart total दिया हुआ है, सब टोटल 300, टोटल 300। आपने देन प्रोसीड टू चेकआउट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन आफ्टर डेट आपको कुछ इस तरह का पेज शो होगा। आपने यहाँ पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, जैसे मैं अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करती हूँ। अच्छा, आपका लास्ट नेम जो है Aamir, Pakistan country, street address आपका जो भी है, या आपने अपना टाउन लिखना है या सिटी लिखनी है, कराची, नाज़िमाबाद, स्टेट लिखनी है सिंध, अगर आप किसी और स्टेट से हैं तो आप वहाँ पे अपनी स्टेट डालेंगे। देन आपने अपना पोस्ट कोड डालना है। देन यहाँ पे अपना अपना फ़ोन नंबर डालना है। यहाँ पे अपने अपने ईमेल आईडी डालनी है। अगर आपने कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन अपने ऑर्डर पे डालना है तो आप वहाँ पे डाल सकते हैं। देन आफ्टर डेट यहाँ पे आपको I would like to receive exclusive emails with discounts and product information के ऑप्शन पे टिक करना है and I have read and agree to the website terms and condition के ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then after that you can place your order by clicking the option of place order.
एंड आफ्टर डेट आपको कुछ इस तरह का पेज रिसीव होगा जिसमें लिखा होगा thank you your order has been receive. यहाँ पे आपको आपका ऑर्डर नंबर दे दिया जाएगा five seven zero eight, date दी दी जाएगी जिस पे आपने अपना सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया था एंड आपकी ईमेल जो होगी वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब आपको पेमेंट किस तरह से करानी है कि आप अपनी पेमेंट जैज़ कैश के थ्रू भी करा सकते हैं, ईजी पैसा, यू पैसा एंड डायरेक्ट आप बैंक ट्रांसफ़र भी करा सकते हैं। जो अकाउंट है वो है सबी हमीद के नाम से और जो अकाउंट नंबर है वो ये है। तो आप इस अकाउंट नंबर पे इन चारों मेथड्स के थ्रू जो है वो अपनी पेमेंट सबमिट करा सकते हैं। आफ्टर पेमेंट आपको एक रिसीप्ट मिलेगी, वो रिसीप्ट आपने अपना फुल नेम इस आईडी पर सेंड करना है finance at the rate PharmacyMentor.pk। Then after that आपको सर्टिफिकेट संडे तक रिसीव्ड हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई भी क्वेरी है इस पूरे प्रोसेस में तो आपको यहाँ पे दो आइकन्स दिख रहे हैं, जिसमें अगर व्हाट्सएप के आइकन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आप अपनी क्वेरी ईजिली पोस्ट कर सकते हैं जो आपको क्वेरी होगी उस रिलेटेड। Thank you.